आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कच्चे आलू का ऐसा नाश्ता जिसे बनाने के लिए ना हमें भिगोने की ज़रूरत है, ना पीसना और ना ही गलाना और ना ही मार्केट से आपको कुछ सामान लाना होगा। और केवल पाँच मिनट में नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा और हम इसे बना रहे हैं बहुत ही कम तेल से, तो ये नाश्ता हेल्थी भी है। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए। मैं वर्षा भावसार, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है दो आलू। अभी जो आलू है पूरी तरह से कच्चा है, यानी इस रेसिपी के लिए हमें कच्चे आलू का ही यूज़ करना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, आलू का छिलका निकाल लेते हैं। तो एक पीलर ले लेते हैं और इस तरह से आलू को पील कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ वाले आलू का यूज़ किया है। यहाँ पर देखिए दोनों आलू मैंने इसी तरह से छिलका निकाल कर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब एक मिक्सिंग बाउल ले लेते हैं और इसके अंदर रख देते हैं ग्रेटर। तो ग्रेटर में जो मीडियम होल वाली प्लेट होती है ना, बस उसी का यूज़ कर कर आलू को हमें यहाँ पर कद्दूकस करना है। यानी बहुत ज़्यादा हमें इसके बड़े बड़े लच्छे नहीं चाहिए, यानी मोटे लच्छे नहीं चाहिए। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आलू को भी मैंने कद्दूकस कर कर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इन आलूओं को अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने आलू के अंदर पानी डाला है और लगभग दो से तीन बार इन आलू को बढ़िया से धोएँगे ताकि इसमें जितना भी स्टार्च होगा ना वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आलू को मैंने दो से तीन बार बढ़िया से वॉश कर लिया है। तो अब क्या करेंगे, हाथों से इस तरह से सारा पानी निचोड़ देते हैं। आप चाहें तो किसी कपड़े में भी इसे बांधकर पानी निकाल सकते हो, लेकिन हाथों से भी हम इसे आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बस इस तरह से हम सारा पानी निकाल कर आलू को एक मिक्सिंग बाउल में डाल देते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे कुछ मसाले, जैसे एक चम्मच में डाल रही हूँ नमक। अब एक ही चम्मच हम डाल देते हैं चिली फ्लेक्स यानी कुटी हुई लाल मिर्च। आधे चम्मच हम डाल देते हैं काली मिर्च का पाउडर, क्योंकि हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं कर रहे हैं। आधे चम्मच हम डालेंगे अजवाइन, बहुत ही बढ़िया से टेस्ट आता है अजवाइन से। दो हरी मिर्च ली है, इसे बारीक काट लिया है, ये भी इसके अंदर डालेंगे। और अब हम डाल देते हैं एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है यानी कद्दूकस कर लिया है। सात से आठ लहसुन की कलियाँ को मैंने कूट लिया है, ये भी इसमें डालेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप लहसुन नहीं डालते हो तो इसे स्किप कर सकते हो, लेकिन लहसुन डालने से इस नाश्ते का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो अब यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर ली है। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे बहुत सारी बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। तो इसमें जितने भी मसाले हैं आप अपने स्वाद अनुसार मैनेज कर सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा भी मसालों का यूज़ नहीं करें। और अब इस नाश्ते को हम हेल्थी बनाने के लिए यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं गेहूँ का आटा। तो गेहूँ का आटा मैंने यहाँ पर आधा कप डाला है, बहुत ज़्यादा गेहूँ का आटा नहीं डालें, नहीं तो आटे का टेस्ट ज़्यादा आएगा और हमारा जो ये नाश्ता है क्रिस्पी भी नहीं बन पाएगा, इसलिए कम से कम आप यहाँ पर गेहूँ के आटे का यूज़ करें, यानी जितनी आवश्यकता हो बस उतना ही डालें।
तो अब यहाँ पर देखिए सभी चीज़ों को मैंने बढ़िया से मिक्स कर लिया है और बिल्कुल डो जैसा हमने इसका बना लिया है। तो आलू में से पानी आप बिल्कुल बढ़िया से निकालें, नहीं तो आपको यहाँ पर आटे की ज़्यादा ज़रूरत होगी। अब चलिए अब हम क्या करते हैं, इसकी बॉल बना लेते हैं। तो यहाँ पर छोटी छोटी बॉल हमें बनाकर तैयार करना है और हाथों से इस तरह से आप शेप दे दीजिए। अगर आपके हाथों पे चिपकता है तो आप हाथों पर थोड़ा सा तेल लगाकर भी ये काम कर सकती हूँ। ये देखिए इस तरह से मैं इसे टिकिया का शेप दे रही हूँ। तो बिना बेले, बिना पकाए, बिना पीसे बहुत ही आसान सी रेसिपी आज मैंने आपके साथ शेयर की है। तो बस इसी तरह से हम यहाँ पर सभी नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक और मैं आपको बनाकर बता रही हूँ, बस इसी तरह से हमें इसे शेप देना है। तो वैसे आप चाहें तो अपने मनपसंद कोई भी शेप में इसे बनाकर तैयार कर सकते हो, लेकिन आज तो मैं इसे टिकिया का शेप दे रही हूँ। चलिए एक और भी हमने यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिया है। तो जो बाकी बचे हुए हैं वो भी हम यहाँ पर इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब बारी है इन्हें फ्राई करने की, लेकिन हम इन्हें डीप फ्राई नहीं करने वाले हैं, हम इन्हें करेंगे सेलो फ्राई। तो शैलो फ्राई करने से इस नाश्ते में बहुत ही कम तेल का यूज़ होने वाला है। तो गैस चालू कर कर गैस पे पैन रखा है, इसके अंदर डाल देते हैं हम तेल। आपने देखा ना फ्रेंड्स, तेल हमने कितना कम डाला है। आप मान के चलिए कि दो बड़े चम्मच तेल का हमने यहाँ पर यूज़ किया है। अब तेल जैसे ही गर्म होता है, एक एक उठाकर हम ये टिकिया तेल में डाल देंगे। पहले तेल को अच्छे से गर्म कीजिए, इसके बाद ही आपको ये टिकिया डालना है। और गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पे हम इन्हें फ्राई नहीं करेंगे। और डालने के बाद कुछ देर आप इसे इसी तरह से रहने दीजिए। जब एक तरफ से थोड़ी सी क्रिस्पी लगने लगे, इसके बाद इनकी साइड चेंज कर देंगे। आप देख सकते हैं ना फ्रेंड्स, कितना बढ़िया से यहाँ पर कलर आ रहा है और बहुत ही बढ़िया से ये फ्राई हो रही है। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सी रेसिपी। तो थोड़ी सी जगह मुझे यहाँ पर और दिख रही थी, तो मैंने यहाँ पर एक टिकिया और डाल दी है। तो बस दोनों तरफ से इसी तरह से अलट पलट करते हुए हम इन्हें बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बारिश के मौसम में जब भी कुछ गर्मा गर्म खाने का मन हो तो आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए। घर पर रखे हुए सामान से बहुत ही बढ़िया यहाँ पर नाश्ता बनकर तैयार होने वाला है। तो अब आप देख सकते हो दोनों तरफ से बहुत ही बढ़िया से क्रिस्पी से होने लगे हैं और बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेते हैं। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए, और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो जो नीचे लाल बटन दिख रहा है इसे क्लिक कर कर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।